Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, बहुत बड़ा जॉब अपडेट आपके लिए लेकर आई हूं। Delhi subordinate services selection board के द्वारा जो है एमटीएस के पदों पर जो है भर्तियां निकाली गई हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो 576 पोस्ट जो है अलग-अलग डिपार्टमेंट्स द्वारा निकाली गई हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस पोस्ट के लिए ज़रा से भी इंटरेस्टेड हैं तो एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस पोस्ट के बारे में हम डिटेल में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की स्टार्टिंग डेट है वो कब से कब तक रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, ओपनिंग डेट जो है 8 फरवरी से ऑलरेडी शुरू हो गई है, तो आप इसके जो फॉर्म्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। क्लोजिंग डेट की बात करें तो 8 मार्च 2024 जो है अंतिम तिथि रखी गई है इस पोस्ट के लिए। तो कैसे अप्लाई करना है, आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है D triple S B online dot N I C पर जाकर जो है इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या रखी गई है। तो फ्रेंड्स, हंड्रेड रुपीज़ जो है एप्लीकेशन चार्जेस रखे गए हैं, जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ एस बी आई के ई पेमेंट गेटवे के द्वारा ही आपको पे करना है। अब बात करते हैं कि वुमेन कैंडिडेट्स और candidates belonging to schedule caste, schedule tribe, P W B D, ex serviceman category, तो इनके लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है। तो फ्रेंड्स, ये आप ध्यान से देखिएगा, जो फीस है जनरल कैटेगरी के लिए, लेकिन जो एग्जाम्प्टेड हैं वो हैं आपकी female candidates, S C, S T, P W D B and ex serviceman category को जो है एग्जाम्प्ट किया गया है एप्लीकेशन फ़ीस से। नेक्स्ट बात करते हैं कि किन किन डिपार्टमेंट्स के द्वारा जो है वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो फ्रेंड्स, अ, सबसे पहले है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, तो इनकी बात करें टोटल 194 वैकेंसीज निकाली है। सोशल वेलफेयर के द्वारा जो है टोटल 99 वैकेंसीज निकाली गई हैं। ट्रेनिंग एंड टेक्निकल एजुकेशन के द्वारा जो है 86 एमटीएस की वैकेंसीज निकाली गई हैं। कैटेगरी वाइज आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा जो है मेरे Telegram channel HP EXAM CORNER पर जाकर भी आप डिटेल में जो है इस, अ, जॉब से रिलेटेड जो है डिटेल में आप इंफॉर्मेशन पा सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट बात करते हैं principal and accounts office department के द्वारा जो है 64 वैकेंसीज निकाली गई हैं। नेक्स्ट बात करते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली सेक्रेटरीट के द्वारा जो है 32 वैकेंसीज निकाली गई हैं। नेक्स्ट है आपका चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर, तो दोस्तों इस डिपार्टमेंट के द्वारा टोटल 16 वैकेंसीज निकाली गई हैं। नेक्स्ट है आपका Delhi subordinate services selection board, तो 13 वैकेंसीज इनके द्वारा निकाली गई हैं। नेक्स्ट है आपका Directorate of economics and statistics, तो तेरह वैकेंसीज इनके द्वारा निकाली गई हैं। नेक्स्ट बात करते हैं प्लानिंग डिपार्टमेंट के द्वारा तेरह वैकेंसीज हैं। डायरेक्टोरेट ऑफ ट्रेनिंग यूटीसीएस के द्वारा ट्वेल्व वैकेंसीज हैं। नेक्स्ट बारे बात करें लैंड एंड बिल्डिंग के द्वारा टोटल सेवन वैकेंसीज हैं, कैटेगरी वाइज आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आर्कियोलॉजी, तो छः वैकेंसीज इनके द्वारा निकाली गई हैं। नेक्स्ट बात करें law justice and legislative affairs, तो इनके द्वारा जो है फाइव वैकेंसीज निकाली गई हैं। नेक्स्ट बात करें डायरेक्टोरेट ऑफ ऑडिट, तो इनके द्वारा जो है चार वैकेंसीज निकाली गई हैं। नेक्स्ट जो है दिल्ली आर्काइव्स, तो इनके द्वारा तीन वैकेंसीज निकाली गई हैं। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो 567 जो हैं टोटल वैकेंसीज निकाली गई हैं, तो काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज जो हैं निकाली गई हैं। अब हम बात करते हैं कि डिपार्टमेंट्स तो मैंने आपको बता दिए, क्वालिफिकेशन क्या है। तो फ्रेंड्स एमटीएस की पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो आपकी टेंथ रहने वाली है। जिस भी डिपार्टमेंट के द्वारा वैकेंसीज निकाली गई हैं तो उसमें टेंथ ही क्वालिफिकेशन मांगी गई है, तो क्वालिफिकेशन का कोई बड़ा इशू नहीं है। एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम डिपार्टमेंट्स में 18 से 27 साल की जो है एज लिमिट रखी गई है। इसके अलावा हम बात करें तो दोस्तों पे स्केल जो है आपका 18,000 से लेकर 56,900 तक रहता है। ग्रुप सी की ये पोस्ट रहने वाली है। तो दोस्तों पे स्केल भी काफ़ी अच्छा है, एज लिमिट भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप रिलैक्सेशन देखना चाहते हैं तो वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। अब बात करते हैं, इसका केवल एक ही एग्ज़ाम होगा जो कि आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम रहने वाला है। दो घंटे का एग्ज़ाम होगा जिसमें आपसे टोटल 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो टोटल मार्क्स होंगे वो भी 200 ही रहने वाले हैं। अब बात करते हैं कि क्या-क्या जो सब्जेक्ट्स हैं, इसका सिलेबस क्या रहने वाला है उसके बारे में। तो फ्रेंड्स फर्स्ट सेक्शन जो है आपका जनरल अवेयरनेस का रहेगा जिसमें आपके 40 मार्क्स का होगा, 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नेक्स्ट जो है आपका general intelligence and reasoning ability होगा, 40 question 40 marks. Next is your arithmetic and numeric ability जिसमें 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 40 मार्क्स के। नेक्स्ट है आपका फोर्थ जो सेक्शन रहेगा test of Hindi language and comprehension, तो इसमें 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के होंगे। और जो फिफ्थ सेक्शन है वो होगा आपका test of English language and comprehension, इसमें भी 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के रहने वाले हैं। दोस्तों बात करें नेगेटिव मार्किंग, तो नेगेटिव मार्किंग होगी 0.25 जो है नेगेटिव मार्किंग इसमें रहने वाली है और आपको देखने को मिलेगी।
नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर मेंशन किया गया है। अब बात करें कि मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है कितने होने चाहिए, तो जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है 40% होने चाहिए। ओबीसी के लिए जो है, ओबीसी दिल्ली की बात हो रही है तो 35% जो है उनके लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखे गए हैं। फिर बात करें एससी, एसटी और पीएच, पीडब्ल्यूडी के लिए तो 30% जो है इनके लिए क्वालिफाइंग मार्क्स रखे गए हैं। एक्स सर्विसमैन की बात करें तो उनको 5% का रिलैक्सेशन दिया गया है। तो दोस्तों ये था जो इम्पोर्टेंट आपको पता होना चाहिए कि क्या-क्या एग्ज़ाम में आपको देखने को मिलेगा सिलेबस। इसके अलावा रिलैक्सेशन की बात करें तो S C S T category के लिए 5 इयर्स का रिलैक्सेशन है, ओबीसी के लिए 3 इयर्स का रिलैक्सेशन है, पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व्ड और ईडब्ल्यूएस के लिए 10 इयर्स, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी के लिए 15 साल और पीडब्ल्यूडी ओबीसी के लिए 13 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। तो दोस्तों ये थे इस पोस्ट से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब माय चैनल. इसके अलावा अगर आप डिटेल में इसका पीडीएफ देखना चाहते हैं तो मेरे Telegram channel HP EXAM CORNER पर जाकर आप इसका डिटेल पीडीएफ देख सकते हैं। Thank you friends, thank you for watching my video.